नमस्कार दोस्तों, आज का दिन बहुत ख़ास है। कितने भी साल बीत जाएं, ज़रूरी नहीं कि हम हर समय 1975 को उसी ढंग से याद करें, लेकिन वह हमें हमेशा उसी ढंग से याद आता है क्योंकि सत्ता चाहती है कि जनता भूले नहीं कि 1975 में क्या हुआ था। आज ही के दिन किस तरह से बिल्कुल रातों रात इमरजेंसी लगा दी गई थी 25 और 26 जून के बीच में। इमरजेंसी और उससे जुड़े हुए तमाम किस्से लोगों के जहन में अभी हैं और शायद इस दौर में जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं, बिल्कुल दूसरी वजहों से इमरजेंसी की याद बहुत बड़ी संख्या को याद आती है, बहुत बड़ी आबादी को याद आती है। और आज हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर पुरकायस्थ जो न्यूज़क्लिक के एडिटर-इन-चीफ हैं और 1975 में इसी इमरजेंसी में वह किस तरह से जेल गए, किस तरह से इमरजेंसी की लड़ाइयाँ लड़ी गईं, किस तरह का वह दौर था, तब की इमरजेंसी और अब की इमरजेंसी। प्रबीर, तो हम यही सुनते सुनते बड़े हुए कि इमरजेंसी किस तरह का दौर, खौफनाक दौर, सारे अधिकार ले लिए जाएं, बच्चे बात नहीं कर सकते, दूध नहीं मिल सकता, बाहर नहीं जा सकते, हमारे लिए इमरजेंसी वो थी। आप बताइए कि 1975 में जिस समय आप पढ़ रहे थे उस समय किस तरह का दौर था और आपने जो पूरा का पूरा फेज देखा है, आज जब हम बैठे हुए हैं इस समय, वह कैसे याद आता है आपको?
अगर हम देखें कि उस वक्त की जो इमरजेंसी थी वो एक ओपन रिप्रेसिव रजीम थी कि खुलेआम जो है उस सरकार सरकार ने हमसे हम, हमारी अधिकारें छीन ली थी, जिसका एडीएम जबलपुर का जो केस सुप्रीम कोर्ट में four to one decision Supreme Court ने दी थी उस वक्त, यही था कि आपके पास बुनियादी अधिकारें तो हैं, फंडामेंटल राइट्स आपके हैं, पर वो जस्टिसिएबल नहीं है। तो उसका मतलब धीरे दे को पूछा गया था कि इसका मतलब कि अगर कोई पुलिस वाले किसी को मार दे तो उस पर कोई और कुछ नहीं हो सकता है। उन्होंने कहा कि नहीं, उनका जिंदा रहने की अधिकार तो है, पर अगर कुछ होता है इस तरह का तो उसका कोई प्रतिकार नहीं है। तो ये थी इमरजेंसी की घोषित प्रोग्राम कि आपके फंडामेंटल राइट सस्पेंडेड है, तो वो हैं पर एक सस्पेंडेड एनिमेशन में है। तो आप जीवित या मुर्दा के बीच में, जीवन और मरण के बीच में कहीं वो सस्पेंडेड एनिमेशन में है। ये इमरजेंसी की दौर था। और उस वक्त जो जानते हैं कि जब उस वक्त केसें होती थी, ज़्यादातर जो MISA डेटिन्यूज थे, जिसमें हम भी आ, हमारे ऊपर भी MISA लगा था, तो उस वक्त MISA में तीन महीने के बाद एक एडीएम या डीएम का जो कमेटी कुछ हुआ करता था, सरकारी कमेटी, वो सपोजिटली देखता था केस को और उसके बाद उसको एक्सटेंड करता था।
जी।
मेरे ख्याल से कोई भी ऐसा डिसीजन उस वक्त नहीं था कि उस कमेटी ने इनकार किया एक्सटेंड करने के लिए अगर सरकार ने वो मांगा।
कि एक्सटेंड करने से।
ठीक है, तो ये तो सरकारी कमेटियों की जो कहते हैं कि प्रतिकार के लिए कमेटी है, तो इस कमेटीज की तभी से साफ है कि कमेटीज का कोई इस तरह का कोई भूमिका नहीं होता है। वो तो सिर्फ एक पर्दा डालने के लिए बनाई जाती है कि हमारे पास सिस्टम है ऐसे चेक करने के लिए, चेक्स एंड बैलेंस जिसे कहते हैं हमारा है, हकीकत में होता नहीं है। पर उस वक्त का और इस वक्त का फ़र्क ये है कि इस वक्त देखिएगा इस तरह के कदम नहीं हो रहे हैं, कानून बदला गया है। यू UAPA के तहत जो सवाल है कि करीब करीब ये हो गया है कि आप साबित करें कि आप इस काम को नहीं किया है, नहीं तो आपको बेल भी नहीं मिलेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कानून ऐसा है, पर जो प्रैक्टिकलिटी हम देख रहे हैं, प्रैक्टिस में जो देख रहे हैं, यही है कि जबकि ये होता है कि jail is exceptional, bail is norm, यहाँ पर bail is exceptional, jail is norm हो गया है। पर उसका एक लीगल स्ट्रक्चर बनाया गया है जिससे लगता है कि ये सिर्फ उन्हीं लोगों पर हो रहा है जिन पर सरकार मेहरबान हो रहे हैं किसी वजह से, चाहे वो वजह और कुछ हो या चाहे सचमुच ही ऐसे कार्य कर रहे थे जिसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
जैसे अभी सामने हमारे आया कि भाई डिसेंट यानी विरोध में जो उठी हुई आवाज़ें हैं, जिसको दिल्ली हाई कोर्ट ने बेल देते हुए कहा भी आसिफ, देवांगना और नताशा को कि भाई ये तो ऐसा लगता है कि आप लोकतंत्र पे हमला है, लोकतंत्र की जो बुनियादी चीज़ है। मैं जो आपसे जानना चाह रही थी कि आपने वो दौर जेल के भीतर भी देखा, आज जब हम बात कर रहे हैं हम पाते हैं कि तकरीबन उस तरह के कानून या उससे भी ज़्यादा, मतलब सिडिशन तो ऐसा हो गया है कि आप गाय मूत्र पे कुछ कह दें, गोबर पे कुछ कह दें तो भी सिडिशन लग जाता है। मैं अपनी बिरादरी के बारे में बात कर रही हूँ, पत्रकार बिरादरी पर। मतलब इस समय जितने सिडिशन के केसेस लग रहे हैं पत्रकारों पे, ट्वीट करने पे एफ I Rs हो रही हैं, रीट्वीट करने पे एफ I Rs हो रही हैं, तो ये इतना डर क्यों है? मतलब तब से लेके हम पचहत्तर की बात कर रहे हैं, वो एक ऐतिहासिक घटना है भारतीय लोकतंत्र में। लोगों ने कहा कि इमरजेंसी एक बार लगी, अब लगने की नौबत नहीं आएगी। बहुत से लोग कहते हैं कि लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि बाकी और रास्ते हैं। ये कैसे आप देखते हैं इसको?
अगर पत्रकारिता में आए तो वहाँ पर उस वक्त जो है सिर्फ आपको जो इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ रिप्रोडक्शन कहते हैं, जिससे प्रिंट, आपने कुछ लिखा, छापना है उसको। टेलीविज़न में आपको दिखाने, टेलीविज़न तो उस वक्त कहीं था ही नहीं।
था नहीं।
आपको रेडियो, आप कुछ बोल रहे हैं, वायरलेस के ज़रिए हर जगह पे पहुंच रहा है। तो वहाँ पर कंट्रोल करना, उत्पादन को जहाँ पर प्रोड्यूस होता है उसको कंट्रोल करना आसान था। आपने कर दिया उसको, कहा कि सेंसरशिप है, आप हमें दिखाइए तभी कर सकते हो, क्योंकि
हम्म। हर चीज सेंसर बोर्ड से होके जाएगी, हर चीज एक कमेटी से जाएगी।
हाँ, और बताने के जो चैनल्स हैं वो कम थे। आजकल क्या है, फ़ोन है सबके पास, स्मार्टफोन सबके पास नहीं, बहुतों के पास स्मार्टफोन है, तो आप बता सकते हो। फेसबुक है जिस पे चैनल्स हैं, हर इंसान का जो फेसबुक में है आप कह सकते हैं चैनल्स है। तो इस वक्त उस तरह के कानूनी तौर तरीके सेंसरशिप लगाना आसान नहीं है। तो इसीलिए बहुत सारे ऐसी चीज़ें सृष्टि की गई है इस वक्त जिस पे आप कंट्रोल डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली कंट्रोल करें। और सबसे बड़ी कंट्रोल क्या होता है, इंसान को डराना। अगर डराते हैं तो वो सेल्फ सेंसरशिप करेगी। तो इस वक्त जो हो रहा है, दोनों चीज़ हो रहा है। एक तो जो चिलिंग इफेक्ट कहते हैं, चिलिंग इफेक्ट ये होता है कि आपने कुछ एग्जाम्पल्स खड़े कर दिए। उत्तर प्रदेश में आपने बनारस के कहीं गांव में आपने दिखा दिया कि वहाँ भुखमरी है, तो उस पत्रकार को आपने जेल में डाल दिया, तो एक चिलिंग इफेक्ट हो जाता है कि इस तरह की चीज़ें नहीं दिखाना है। कोविड नाइन्टीन में तो बाढ़ टूट गया था, इसलिए बहुत सारे चीज़ें निकल के आई, नहीं तो इनिशियली लोग डर रहे थे कि कुछ कहेंगे कहेंगे ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है तो भी इस पर सिडिशन।
तो पूरी कोशिश की, वो तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अगर नहीं हस्तक्षेप किया होता, वो तो पुलिस पहुंच जा रही थी लोगों के घर में जहाँ पे ऑक्सीजन के लिए लोग डाल रहे थे।
हाँ, जबकि ऑक्सीजन से मरना एक बात है, ऑक्सीजन मांग करना, बताना कि हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत है, ये इससे और भी बड़ी बात है।
जी।
ये चल रहा था, फैमिलीज चले जाएंगे जेल में।
जी।
तो ये जो दौर था, कोशिश था, इसीलिए भी है कि इस वक्त बहुत सारे तरीके, तौर तरीके हैं जिसको सोशल मीडिया कहते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है, तो इसीलिए इसको रोकना आसान नहीं है अगर बाढ़ टूट जाता है। पर बाढ़ न टूटने के लिए तरी तौर तरीके क्या है, कुछ को एग्जाम्पल्स बना दें तो 80 प्रतिशत लोग, 90 प्रतिशत लोग जो है चुप हो जाएंगे उसके डर के मारे, 10 प्रतिशत को आपको झेलना पड़ेगा, तब ये होता है। पर एक बात यह है ना कि जब बहुत बड़ा कोई बाढ़ आता है तब कोई चीज़ उसको रोक नहीं सकता। तो वही हमने कोविड नाइन्टीन के इस दौर में देखा, जब सेकेंड वेव आया, कोशिशें हुई बताना कि सब कुछ ठीक है, सब बेकार है, ऐसी ही कह रहे हैं, ऑपोजिशन लोग ऐसी फैला रहे हैं।
लोग जो देख रहे थे, चिताएं जल रही थी, दफना दिए जा रहे थे, नदी में लाशें बहा दिए जा रहे थे, तो उसको आप कितने दूर तक आप रोक सकते हो?
लाशें गंगा में बह रही थी।
तो मेरे ख्याल से इनकी लिमिट्स हैं, पर इमरजेंसी में आसान था एक हिसाब से, क्योंकि उस वक्त साधन इस तरह के नहीं थे। तो इस इमरजेंसी
मतलब वहां पे ब्लैकआउट करना खबरों को ज्यादा आसान था आज की तुलना में।
बिल्कुल, क्योंकि मैंने कहा कि कुछ प्रिंटिंग प्रेसेस को बंद करना, कुछ चैनल्स को बंद करना, इतना ही काम था, ठीक है ना। रेडियो चैनल्स और आपको कुछ रेडियो चैनल भी ऑल इंडिया रेडियो ही उस वक्त थी, तो आपको और प्रेस को बंद करना, तो उसको प्रेस को मालिक को मालूम है कि जब्त कर लिए जाएंगे हमारे प्रेस, खत्म हो जाएगा।
देखिए उस समय विरोध में जो हमें सुनाया गया, जो हमने बाद में लाइब्रेरीज में देखा कि फ्रंट पेज आपने ब्लैक छाप दिया, विरोध मतलब विरोध के दूसरे ढंग के तरीके।
उस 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 पर भी केसेस चल जाते थे, <laughs> धमकियां दी जाती थी, पकड़ लिए जाएंगे आप। देखिए, मैंने वही कहा, परोक्ष रूप में खुलेआम कुछ आप कर रहे थे उस वक्त। यहाँ पर क्योंकि प्रतिरोध काफ़ी व्यापक है, लोगों का बोलने का क्षमता, मास मीडिया जिसे कहते, उसके साथ सोशल मीडिया जुड़ गया है, तो इसीलिए वो बहुत सारे तरीके से आ जाती है चीज़ें, तो उसको दबाना इतना आसान नहीं है। कोशिशें दूसरे तरह से हो रहे हैं इस वक्त। आप IT rules में बदलाव कर रहे हैं, अब बड़े पैमाने में देख रहे हैं कि कौन विरोध पैदा कर रहा है, तो उन पर आप अटैक करते हैं। कुछ चैनल्स पर अटैक है जो उनको, और इस वक्त तो जानते ही हैं आठ दस एजेंसी सरकार की है, सबकी इस्तेमाल हो रही है।
उस समय आप जेल गए पचहत्तर में, जिस समय हम बात कर रहे हैं उस समय दूसरे ढंग से न्यूज़ क्लिक पर हमला है जिसको तमाम दर्शक जानते हैं। और जो हमला है वो तो एक शॉर्ट फेज भी लगा कि भाई एक इमरजेंसी आई, कुछ पीरियड रही, उसने बड़े पैमाने पे तहलका मचाया, बहुत लोगों को जेल में भेजा गया, ढकेला गया, लेकिन फिर एक आंदोलन चला और इमरजेंसी गई वापस। और
नहीं, सही बात तो है, इमरजेंसी आंदोलन के लिए नहीं गई थी। इमरजेंसी में उस वक्त लोग गुस्से में थे, पर उसका बहिर्प्रकाश जो है नहीं हो पा रहा था। वो सचमुच मूवमेंट उस तरह से बंद हो रहा था, बिल्ड आक्रोश अंदर अंदर से बढ़ बढ़ रहा था। तो मिसेस गांधी को इस वक्त उस वक्त जो है कि लगा कि ये शायद ऐसा मौका है कि हम इसको नॉर्मलाइज कर लेंगे, हम जीत जाएंगे, इसके बाद हम सब कुछ खोल देंगे, तो एक नया सिरे से हम एक शासन चला पाएंगे। तो ऑपोजिशन को हमने तोड़ दिया है, सबसे बड़ी गलती थी, भ्रम यही थी।
वो भ्रम, वो जो भ्रम उनको जो था,
हाँ, कि हिंदुस्तान के आवाम को वो पहचान नहीं पाए कि उनको ये लग रहा था कि ये तो ठीक है। जो एक मैं एक छोटा सा उदाहरण दूंगा कि किसी गांव के जो किसान है वो बताया कि देखो, जब इस इमरजेंसी में पुलिस दारोगा हमारे जो पंचायत का लीडर है उसको घसीट के जेल ले जा सकता है, लॉकअप में डाल सकता है, तब हमको समझ में आया इस वोट का कीमत क्या है, पंचायत की अहमियत, राजनीति की अहमियत तब हमें समझ में आया। तो हिंदुस्तान में पहले उस वक्त जो था, भारतवर्ष में जो उस वक्त था, लोग कहते थे कि हमें डिक्टेटरशिप कुछ दिन के लिए चाहिए सब ठीक करने के लिए, बहुत लोगों का एक कहना था। तो मिडिल क्लास का था कि ये जो ये लोग हैं, गरीब लोग हैं, ये बड़े उड़ गए हैं, हमारे बराबरी करना चाहते हैं, उनको लगता था इनको दबाने के लिए कुछ चाहिए। तो ये जो उनको एक सबक मिली इमरजेंसी में कि वो खुद भी दबते दबेंगे, सिर्फ वो लोग नहीं दबेंगे जिसके बारे में सोचते थे। तो उनकी वोट की एक कीमत उसको मालूम पड़ा कि अगर पाँच साल में एक बार भी हम सरकार बदल पाते हैं, सरकार के ऊपर एक हमारे कुछ ना कुछ नियंत्रण रहता है। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी और मेरे ख्याल से इसीलिए इमरजेंसी इतने साल तक दोबारा वापस नहीं है। आज भी उस तरह से इमरजेंसी लाना संभव नहीं है।
हाँ, वो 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 एक खौफ, हाँ, वो एक खौफनाक शब्द है, एक नकारात्मक शब्द है जिसको कोई भी आ, कितनी भी कोशिश करे, मतलब हमने लाशों पे पॉजिटिव खबर करके थैंक यू मोदी जी तक पहुंच गए हम कि वैक्सीन पे हम थैंक यू थैंक यू. अभी मैं आ भी रही थी न्यूज़ क्लिक स्टूडियो में तो पूरे रास्ते में वैन चल रही हैं जहाँ पर शुक्रिया अदा किया जा रहा है, लाशों को बुलाने की कोशिश है। लेकिन ये बताइए कि ये जो दौर तब से लेकर अभी तक मेरे लिए बहुत अहम इसलिए है क्योंकि हमारी जैसी पीढ़ी और हमारे बाद की जो पीढ़ी है पत्रकारों की, लिखने पढ़ने वालों की, ये जो डर है हमारे लिए कि हमारे लिए कोई चीज़ घोषित नहीं है, ऐसा नहीं है कि इस पे आप नहीं लिख सकते, लेकिन जब एक ट्वीट पर, जिस ट्वीट पर अभी एफआईआर हुए बाकी हमारे साथियों पर, कई दोस्तों पर हुए हैं, उसे मैंने भी रिट्वीट किया था। उसके बाद वो परिवार भी गाज़ियाबाद का आ, अपने स्टैंड पर खड़ा हुआ है कि नहीं ऐसा ऐसा हुआ। मणिपुर के तमाम जो दोस्त हमारे पत्रकार हैं, वो उन सबका कहना है कि ये तो इमरजेंसी चल ही रही है, हमारे लिए तो बहुत मुश्किल है सरवाइव करना। मैं हाथरस गई और कप्पन और हमारी गाड़ी आगे पीछे रही होगी उस समय, तो कप्पन तो आज तक जेल में है जो कि वो पहुंच भी नहीं पाए वहाँ पर। और जो कानून है सिडिशन का, जो कानून आपने जिसका जिक्र किया UAPA का, तो ये जो अघोषित है, क्या इसका डर कम हो जाता है या इसके खिलाफ लोग गुस्सा कम होते हैं?
उस वक्त जनजीवन हर तरह से किसी ना किसी तरीके से उसका एक फ़र्क पड़ा था। एक तो वैसेक्टमी बहुत बड़े पैमाने पर फैमिली प्लानिंग के नाम पे किया था, नसबंदी, और उसके लिए सरकारी कर्मचारी से लेकर टीचर्स की तनख्वाह रोक दी गई थी।
जो नसबंदी पूरी कराई गई थी।
तो वो तो एक ख़ास तौर से नॉर्थ इंडिया में बहुत ही आ, क्या कहते हैं, एक ऐसी कदम उठाई गई थी सरकार अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने की, वो Sanjay Gandhi की उस वक्त नेतृत्व में किया गया था।
जी।
अब तो Meneka Gandhi उनकी पत्नी इस वक्त बीजेपी के साथ पूरी तरह से है, वो तो इस वक्त वेटनरी डॉक्टर्स को धमका रहे हैं फ़ोन पे, ठीक है ना, उसका इमरजेंसी की मेरे ख्याल से उनको अभी भी याद आ रही है, ठीक है ना।
हम्म।
तो तो ये जो चीज़ें, और भूलिएगा मत, Meneka Gandhi के रोकने के लिए ही मुझे गिरफ्तार कर लिया था भिंडर ने, ठीक है ना, क्योंकि वो उस, उस वक्त जर्मन क्लास जा रही थी, हमने उनको रोक लिया था। मैं, देवी प्रसाद त्रिपाठी और इंद्रानी मजुमदार, तीन लोग हमने उनको रोका था उस वक्त। तो उसके बाद भिंडर ने आके उसी स्थान में मुझे गिरफ्तार किया था, उसके वजह से मुझे एक साल जेल जाना पड़ा। और ये भी कि इमरजेंसी के तहत तो उस वक्त जे एन यू ने कॉल दी थी, स्टूडेंट्स ने कॉल दी थी तीन दिन की क्लास बॉयकॉट की, वो दूसरा दिन ये हुआ था। तो ये जो तस्वीरें हैं उस वक्त जो आप कह रहे हैं कि ये बात तो सही है कि एकदम ओपनली सरकार जब करती है तो उसके लिए उसके खिलाफ क्या करना है वो इतना आसान नहीं होता, क्योंकि जो आपके नॉर्मल चैनल्स है सब ब्लॉक्ड हो जाती है। पर इस वक्त जो है नॉर्मल चैनल्स लगता है ब्लॉक नहीं है, आप कोर्ट जा पा रहे हैं, कोर्ट में एक दो अच्छे डिसीशंस भी, फैसले भी आ जाते हैं।
फैसले आ जाते हैं,
फ़र्क और एक है जिसको हमें भूलना नहीं चाहिए कि एक व्यापक इन्वॉल्वमेंट एक फोर्स की है, जो ज़मीनी ताकत जिसे कहते हैं, जो इस इमरजेंसी के साथ पूरी तरह से जुड़ा हुआ है। एफआईआर दर्ज कर रहा है लोगों के खिलाफ, सरकार नहीं कर रही है, बहुत सारे तो उनकी जो वाहिनियां हैं वो कर रहे हैं। तो यहाँ पर इमरजेंसी की जो हम बात करते हैं, सिर्फ प्रशासन की बात हम ना करें, हमको देखना पड़ेगा इसके साथ साथ और क्या जुड़ा हुआ है। चाहे अब गाय के ऊपर जो
जो पूरा लिंचिंग का फिनोमिना भी पूरा, हाँ, वाहिनियां बनाई है, गाय रक्षक दल, Gau Rakshak दल।
वाही वाहिनियाँ बनी है, बनाई बनाई गाय रक्षक दल बना, गोरक्षक दल बनाई गई, से लेकर लिंच मॉब्स की जो हम देख रहे हैं ये सब, तो इन सब भी सिर्फ सरकारी नहीं, असरकारी संस्थानें जो आप संस्थाएं जो सरकार के साथ जुड़ी हुई है, पुलिस के साथ जुड़ी हुई है एक हिसाब से, उनको भी देखना पड़ेगा जब इस इमरजेंसी की बात करते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा व्यापक फैलाव इसकी समाज के अंदर है जो पिछले इमरजेंसी नहीं था, क्योंकि वो सिर्फ सत्ता के स्तर पे था।
पिछले सात आठ साल अगर हम उठाएं, जब से घोषित तौर पे दूसरे ढंग की एक सरकार हमारे सामने है जिसका एक बहुत शुद्ध एजेंडा हमारे सामने है, उस सरकार के खिलाफ जो आंदोलन भी हुए, चाहे वो नागरिकता संशोधन कानून, क्योंकि पहली बार हुआ कि नागरिकता को धर्म से जोड़ा। इस समय जब हम आप बात कर रहे हैं उस समय असम में आ, दो बच्चों से, मतलब पूरी की पूरी जो अगली पीढ़ी है उसको धर्म से जोड़ना, पॉपुलेशन को लेकर जो इनका पूरा का पूरा सोच रहा है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का, उसे लागू करना, इसके खिलाफ मुझे लगता है जो नागरिकता संशोधन कानून एनआरसी के खिलाफ इस समय किसान, मतलब पिछले आठ महीने से किसान बैठे हुए हैं, ये सारे लोग भी तो आ, सामने आए आ, इसी दौर में, इसी रिजीम, इसी तरह की इमरजेंसी के खिलाफ। तो क्या ये कुछ क्रैक्स पैदा कर रहे हैं लोकतंत्र में जिस तरह की इमरजेंसी है?
देखिए, आपका जो सवाल था कि क्या उस क्रैक्स पैदा हो रहे हैं, मेरे ख्याल से क्रैक्स तो पैदा हो रहे थे, अभी भी पैदा हो रहे हैं। ख़ास तौर से कोविड नाइन्टीन के जो दूसरा दौर आया, इस पे क्रैक्स को काफ़ी सेकुलर रूप से बढ़ा दिया है, क्योंकि इस पर सभी पर इसका असर पड़ा है। पर सवाल यह है कि क्या उस क्रैक्स के बावजूद ये सरकार इसको झेल पाएगी या नहीं, वो देखने की बात है। और मुझे लगता है कि कोविड नाइन्टीन का एक और एक चीज़ हुआ है कि हमें इकट्ठा होना, एकत्र होके संगठन के साथ साथ संघर्ष करने की एक दिक्कत आई है। तो इसीलिए बहुत मूवमेंट्स जो है कुछ हद तक रुक गए हैं। रुक गए इसीलिए कि कोविड नाइन्टीन के एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी सबके सामने है इस वक्त, और सामाजिक दूरी तो नहीं कहेंगे, फिजिकल दूरी जो है उसको बरकरार रखने की ज़रूरत है। अभी भी मास्क की ज़रूरत है। हम इस वक्त नहीं पहने हुए हैं कि कैमरा के सामने है, पर बाहर जाके हमें मास्क पहनना करना चाहिए। तो इसके वजह से मूवमेंट्स करना इस वक्त इतना आसान नहीं है। और कब तक ये नॉर्मलसी आएगी ये बताना इस वक्त मुश्किल है, क्योंकि तीसरा दौर की बातचीत चल रही है। प्रिडिक्शन इस तरह कोई कर नहीं सकता कि तीन महीने में आएगा, दो महीने आएगा या चार महीने में आएगा, पर आने की संभावना तो है क्योंकि हम वैक्सीनेटेड नहीं हैं। मैं समझता हूँ कि समाज की जो धारा है उसको आप इस तरह के चीज़ों से, जो आप कह रहे हैं कि ऑपरेशंस अलग-अलग किस्म की चीज़ें हैं, एफआईआर से लेकर सिडिशन, इससे आप कुछ हद तक बाधा पहुंचा सकते हैं। पर जैसे पानी की जब एक तरह चलता है, बाढ़ जब एक तरह चलता है, उसको जैसे मिसेस गांधी रोक नहीं पाई थी, यहाँ भी इस तरह से रोकना, सामाजिक जब एक तरह से चल लोग चलते हैं तो उसको रोकना संभव नहीं होता। आप ज़रूर कुछ देर कर सकते हैं, एक साल दो साल। इतिहास बड़ी लंबी होती है, उसीलिए हमें आज की बात नहीं सोचना चाहिए, जिसको कहते हैं लॉन्ग आर्क ऑफ हिस्ट्री समझना चाहिए। लॉन्ग आर्क ऑफ हिस्ट्री ये बताता है इस तरह से विभाजन करना समाज के अंदर और उसको सख्ती से हर तरह की आ, क्या कह सकते हैं, हथकंडे अपना के या तो डंडे से उसको रोकना मेरे ख्याल से संभव नहीं है। इमरजेंसी हमारे लिए बहुत बड़ी सबक थी। मेरे ख्याल से हर जनरेशन को एक इमरजेंसी गुजर से गुजरना ज़रूरी है, ताकि वो समझे कि क्या उनके पास है और क्या उसके उनके पास से छीनी जा रही है। इसको ये नहीं समझना चाहिए ये तो हमारे हैया हमेशा रहेगा। तो I think मेरे
आज़ादी हमेशा रहेगी, ये जो एहसास है, आ, ये इसको भी चैलेंज मिलना ज़रूरी है आपका कहना है।
हर पीढ़ी को एक ना एक चैलेंज है। इस वक्त ये हमारा चैलेंज है समाज के सामने, हम भी इसमें शामिल है, पर लड़नी पड़ेगी आपकी पीढ़ी की और जो या यूथ आज के है उनको पीढ़ी उस उनकी पीढ़ी को ये इस लड़ाई को लड़नी पड़ेगी।
इमरजेंसी तब और अब लड़ाई जारी रहेगी,
अलग अलग तरीके से अलग अलग लड़ाई जारी रहेगी।
जारी रहेगी। जी शुक्रिया।